दोस्तों Bluetooth में कई सारे वीडियो बनाने के बाद भी बहुत सारे लोगों के कंप्यूटर में अभी भी Bluetooth में प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको और भी तरीका बताता हूँ Bluetooth के प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको ये चेक करना है कि आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो अप टू डेट है या नहीं है लेटेस्ट वर्जन में, क्योंकि यदि ऑपरेटिंग सिस्टम लेटेस्ट वर्जन में अपडेट नहीं रहेगा तो इस कारण से भी Bluetooth जो है दोस्तों वो काम नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे ग्रीन टिक लगा हुआ होना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट नहीं रहेगा तो इससे हमको Bluetooth को क्या लेना देना है, लेकिन इससे Bluetooth का ही नहीं बहुत सारे कंप्यूटर के फंक्शन का लेना देना रहता है। यदि ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट नहीं रहेगा तो कंप्यूटर में कई सारे समस्याएं आ सकती है, इसलिए आपको इसे नज़रअंदाज नहीं करना है। आपको हर हाल में अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को यानी कि विंडोज़ को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट रखना है, चाहे आपका Windows 7 हो, 8 हो, 10 हो या 11 हो। दूसरा चीज़ आपको ये चेक करना है दोस्तों कि आपका जो Bluetooth है वो ऑन है या ऑफ है, ठीक है। यदि ऑफ रहे तो इसको आपको चेक कर लेना है कि ये ऑन है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद तीसरा चीज़ आपको ये चेक करना है, अपने डिवाइस मैनेजर में आना है। इसके लिए आपको कंट्रोल पैनल को खोलना है और डिवाइस मैनेजर को खोलना है। इसके बाद आपको ये चेक करना है कि आपके कंप्यूटर में Bluetooth का जो ड्राइवर होता है वो इंस्टॉल है या नहीं है। यदि यहाँ पे Bluetooth दिखा रहा है इसका मतलब है कि आपके कंप्यूटर में Bluetooth का ड्राइवर इंस्टॉल है, तो फिर आपको इंस्टॉल करने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको देखना है कि आपके Bluetooth में यहाँ पे कोई एरर नहीं होना चाहिए। जो Bluetooth का आइकन रहता है वो एकदम नेट इन क्लीन होना चाहिए, किसी तरह का कोई भी येलो सिंबल या किसी तरह का कोई भी एरर का सिंबल नहीं होना चाहिए, ठीक है। आपका जो Bluetooth है वो एकदम लेटेस्ट वर्जन में होना चाहिए, यानी कि लेटेस्ट वाला ड्राइवर इंस्टॉल होना चाहिए और किसी तरह का Bluetooth के आइकन में कोई भी एरर नहीं होना चाहिए, तभी आपका Bluetooth काम करेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको एक चीज़ और चेक कर लेना है, उसके लिए विंडोज़ प्लस आर को प्रेस करेंगे और services dot M S C लिख के इंटर कर देंगे। और यहाँ पे एक चीज़ आपको और चेक कर लेना है, उसके बाद यहाँ पे आना है आपको Bluetooth में, ठीक है। यहाँ पे Bluetooth सपोर्ट सर्विसेज को फाइंड करना है। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको चेक करना है कि ये रनिंग में है या नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपको देखना है कि ये रनिंग में है या नहीं है। जैसे यहाँ पे मेरा दिखा रहा है रनिंग, ठीक है, यानी कि स्टेटस में आपको चेक कर लेना है रनिंग में है या नहीं है। इसके अलावा इसको आपको खोल के देखना है, ठीक है। डबल क्लिक करेंगे खुल जाएगा। यहाँ पे यदि स्टार्टअप टाइप में यहाँ पे मैनुअल दिखाए तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक पे कर देना है और यहाँ से अप्लाई कर देना है और ओके कर देना है बस। यानी कि यहाँ से हमारा Bluetooth का जो सपोर्ट था, सर्विस था, वो ऑन हो गया, ठीक है। बस इतना ही चीज़ आपको करना है। तो मैंने आपको जो भी तरीका बताया दोस्तों कि आपको जो है अपने विंडोज़ को अपडेट रखना है, विंडोज़ एकदम 100% आपका लेटेस्ट वर्जन में होना चाहिए, ठीक है। और जो भी Bluetooth का ड्राइवर है उसमें कोई भी एरर या इशू नहीं होना चाहिए और Bluetooth का ड्राइवर भी लेटेस्ट वर्जन में होना चाहिए। तो विंडोज़ अपडेट नहीं है तो आप अपडेट कर लीजिए, उसमें कुछ ब-, कुछ भी बताने वाली बात नहीं है। और यदि आपका ड्राइवर लेटेस्ट वर्जन में इंस्टॉल नहीं है तो मैंने अलग से वीडियो बनाया है, चाहे आपका कोई भी कंपनी का लैपटॉप हो, एचपी हो, डेल हो, एसर हो, लेनोवो हो, सारे के ड्राइवर के बारे में मैंने बताया है कि कैसे आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे लेटेस्ट वाला, ठीक है। इसके अलावा Bluetooth सपोर्ट सर्विसेज ऑन होना चाहिए और Bluetooth ऑन होना चाहिए, बस इतना ही साथ तो काम ही रहता है। इसके अलावा मुझे नहीं लगता है कि Bluetooth के काम नहीं करने का और भी कोई रीज़न हो सकता। हाँ, यदि सेटिंग से कोई भी मिस्टेक हुआ रहेगा तो आप उसको ट्रबल शूट से फिक्स कर लीजिए, ठीक है। ट्रबल शूट जो है वो करता क्या है कि यदि आपके कंप्यूटर में सेटिंग से कोई भी मिस्टेक हो गया है तो ट्रबल शूट उसको सही कर देता है, ठीक है। तो मैंने आपको जो भी चार तरीके बताए दोस्तों, आप है सो एकदम चारों तरीकों को एकदम बढ़िया से अपने कंप्यूटर में अप्लाई कीजिए तो आपका भी Bluetooth है दोस्तों वो 100% काम करेगा। हर हाल में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है दोस्तों वो लेटेस्ट वर्जन में होना चाहिए, ठीक है। मैं बार-बार बोल रहा हूँ, यदि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम लेटेस्ट वर्जन में हो गया तो फिर तो आपका कंप्यूटर का आधा समस्या समझिए कि ऐसा ही सॉल्व हो गया। इसलिए आपको ऑपरेटिंग सिस्टम को एकदम हर हाल में लेटेस्ट वर्जन में रखना है, ठीक है। तो चार तरीकों को आप अप्लाई कीजिए, यदि फिर भी नहीं हो रहा है तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में और भी सॉल्यूशन जो है वो ढूंढ के आपको बता दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.